नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप सब? उम्मीद करते होंगे अच्छे होंगे, आप लोगों की तैयारी भी अच्छी चल रही होगी। स्वागत करते हैं आप सभी का CUET INDIA के इस लर्निंग प्लेटफॉर्म। जैसा कि पिछले वीडियो में हम लोगों ने मगध काल का उत्कर्ष एवं महाजनपद काल को पढ़ा था, उससे अगले वीडियो में हम लोगों ने क्या किया था, चैप्टर्स को, क्वेश्चंस को पढ़ा था, मगध काल एवं मगध से संबंधित, महाजनपद काल संबंधित जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हमारे परीक्षा की दृष्टि से उसको हम लोगों ने पढ़ा था। तो आज हम लेके आए हैं विदेशी आक्रमण। भारत पर विदेशी आक्रमण कैसे हुआ, विदेशी आक्रमणकारी कौन था, उनका क्या प्रभाव पड़ा भारत के आक्रमण पर, तमाम सारी चीजें पढ़ेंगे। तो आइए शुरू करते हैं। आज का हमारा जो चैप्टर है भारत पर विदेशी आक्रमण। मतलब अभी तक तो जो हम लोगों ने पढ़ा, नंदवंश पढ़ा, शुंग वंश पढ़ा, हर, अजात शत्रु वाला पढ़ा, हर्यक वंश, इन वंशों को पढ़ा। तो आज हम पढ़ने वाले हैं भारत पर विदेशी आक्रमण। कैसे हुआ भाई विदेशी आक्रमण? सबसे पहले तो देखिए, विदेशी आक्रमण होने का कारण एक ही था कि उस समय जब भारत की विदेशी आक्रमण हुआ, उस समय भारत में राजनीतिक एकता का प्रभाव था। सभी लोग छोटे-छोटे भागों में बंटकर राज्य कर रहे थे और आपस में लड़ाइयां लड़ रहे थे। इसी कारण विदेशियों ने इसका फायदा उठाया और भारत भूमि पर आक्रमण कर दिया। सीधी सी बात है, मतलब राजनीतिक एकता का अभाव था। विदेशी आक्रमण का मुख्य कारण एक था कि राजनीतिक एकीकरण का अभाव या एकता का अभाव। देखते हैं सबसे पहला विदेशी आक्रमण कौन किया। सबसे पहला जो विदेशी आक्रमणकारी था पर्सिया के हखामनी। कौन थे? पर्सिया के हखामनी ईरानी शासकों के द्वारा भारत पर विदेशी आक्रमण किया गया। उसके बाद यूनानियों ने, यूनानियों महत्वपूर्ण है भाई, कौन? सिकंदर। यूनानी आक्रमणकारियों महत्वपूर्ण है सिकंदर, भारत पर आक्रमण किया। ये सारे आक्रमण जो हुए हैं वो किधर से हुए भाई? भारत की भौगोलिक स्थिति तो बहुत अच्छी है, सभी को पता है। उत्तर में हिमालय है, दक्षिण में समुद्र है। तो जो पश्चिम उत्तर का जो क्षेत्र है, ये क्षेत्र इधर वाला मान लीजिए, तो पश्चिम उत्तर, उत्तर ये या पश्चिम इधर, मतलब इधर ये नदी जो पाकिस्तान का जो क्षेत्र है, इधर के तरफ से ही ये लोग भारत में आक्रमण करना शुरू किए। इधर से ये भारत में आक्रमण करने के लिए आए थे। पारसिक, पारसिक या ईरानी आक्रमण, हखामनी वंश। सबसे पहला जो आक्रमण हुआ है वो किसके द्वारा हुआ है? हखामनी वंश के द्वारा, जो पारसिक या ईरानी भी कहलाए। क्लियर है? पारसिक या ईरानी हखामनी वंश। संस्थापक कौन था? हखामनीज। हखामनीज, इसी कारण उसके उत्तराधिकारी, उत्तराधिकारी द्वारा स्थापित राज्य हखामनी साम्राज्य कहलाया। हखामनीस जो था इसका पारसी साम्राज्य का संस्थापक था भाई, इस चीज को याद रखेंगे।
राजधानी क्या थी? परसिपोलिस। परसिपोलिस जो है वो हखामनी की राजधानी थी। कुरुस या साइरस पांच सौ अंठावन से 530 ईसा पूर्व। कुरुस या साइरस ये राजा हैं भाई किसके? हेरोडोटस के अनुसार ईरानी सम्राट साइरस ने पूर्वी देशों की विजय की, पूर्वी देशों की विजय की। हेरोडोटस कौन है? एक इतिहासकार है, यूनानी इतिहासकार है। तो इन्होंने क्या कहा है कि जो ईरानी है सम्राट साइरस ने पूर्वी देशों की विजय की, तो यूनान के पूरब जो देश थे उन देशों की विजय की, जिसमें गांधार भी सम्मिलित है। गांधार, गांधार भी सम्मिलित है। महाजनपद काल में हम लोगों ने गांधार के बारे में पढ़ा था। देखिए ये जो चैप्टर है विदेशी आक्रमण का बहुत छोटा चैप्टर है, लेकिन इसमें जो मोस्ट मोस्ट इंपॉर्टेंट चीजें हैं उसको हम लोगों ने यहाँ डिस्कस करना है। आगे हम जब अगला वीडियो शूट करने वाले हैं उसमें क्या करेंगे, उसमें हम लोग करेंगे जो इसके इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। ज्यादा क्वेश्चन सिकंदर से नहीं आता है, एक दो क्वेश्चन तीन क्वेश्चन ऐसे ही मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है जिन क्वेश्चन को हम सॉल्व करने वाले होंगे। देखिए अगला कौन था? दायर वहु, देरियस या दारा, 522 से 486 ईसा पूर्व ईस्वी, हखामनी वंश का तीसरा शासक। याद रखेंगे जो हखामनी वंश था इसका जो तीसरा शासक भाई कौन था? तीसरा शासक कौन था? तीसरा शासक, ये देखिए नाम लिखा है दायर वहु या डेरियस दारा। ये जो हखामनी वंश था उस वंश का तीसरा शासक था। पहला हम लोगों ने पढ़ लिया, दूसरा इतना इंपॉर्टेंट नहीं, तीसरा ये जो इंपॉर्टेंट है उसको हम लोग यहां पढ़ रहे हैं। इसके क्रमशः तीन अभिलेख दारा के अभिलेख महत्वपूर्ण है। परीक्षा में पूछ सकता है कि जो अभिलेख है इसके तीन अभिलेख बेहिस्तून, परसिपोलिस, परसिपोलिस उसकी राजधानी भी थी, उसी जगह से वो नाम, नाम पड़ा है उस अभिलेख का, नक्श ए रुस्तम। ये जो तीन अभिलेख हैं इनका जो टाइम पीरियड है याद रखेंगे 520 से 518। परसिपोलिस का क्या है भाई? 518 से 515 और 515 ईसा पूर्व। ये जो तीनों अभिलेख हैं बेहिस्तून, परसिपोलस, नक्श ए रुस्तम, ये बहुत ही महत्वपूर्ण अभिलेख है, इसको याद रखेंगे। दारा के साम्राज्य में कुल 28 क्षत्रपी, क्षत्रपी को क्या कहा जाता है भाई? प्रांत कहा जाता है। जो प्रांत थे उनको क्या कहा? क्षत्रपी कहा गया। हेरोडोटस बताता है कि इंडिया, इंडिया दारा के साम्राज्य की सबसे समृद्धशाली और बीसवीं क्षत्रपी थी। जो 28 क्षत्रपी थी हखामनी साम्राज्य के शासक या आक्रमणकारी एक तरह से कह लीजिए, तो उसके जो 28 क्षत्रपी या प्रांत थे उसमें से 20वें नंबर पे कौन आता था? भारत आता था। तो भारत से उसको देखिए भारत तो बहुत समृद्धशाली देश था, सभी लोगों को पता है कि भारत बहुत ही समृद्धशाली, समृद्धशाली था और आज भी बहुत ही समृद्धशाली है। तो यहां से उसे क्या मिलता था भाई? 360 टैलेंट सोना। टैलेंट एक माप की इकाई मान लीजिए इसको, तो ये 360 टैलेंट सोना, देखिए बहुत बड़ी एक धनराशि, 360 टैलेंट सोना उसे राजस्व के रूप में मिलता था। कहां से? भारत से, इंडिया से। इंडिया किसने नाम दिया है? यूनानियों द्वारा दिया गया नाम है इंडिया। हमने जब प्राचीन भारत के स्रोतों के बारे में पढ़ा था तो उसमें इंडिया का उल्लेख मिलता है भाई। हेरोडोटस के अनुसार साम्राज्य की आय का तीसरा हिस्सा, वन बाई थर्ड हिस्सा, जो बीसवा अट्ठाईस प्रांत थे उसके पास, दारा के पास, उसमें से बीसवें नंबर पे आता था भारत या इंडिया। उसका एक बटा तीन हिस्सा, पूरे उसका टोटल जो आय थी उसका एक बटा तीन भाग कहां जाता था? भारत से जाता था। तीसरा कौन है भाई? दारा तृतीय। दारा के बाद दारा तृतीय, यह हखामनी वंश का अंतिम सम्राट था। देखिए अंतिम सम्राट पूछता है, अंतिम सम्राट कौन था? हखामनीज या पारसिक वंश का, पारसिक आक्रमणकारियों का अंतिम सम्राट। 331 ईसा पूर्व में आरबेला का युद्ध, मोस्ट इंपॉर्टेंट आरबेला का युद्ध पारसियों और यूनानियों के बीच हुआ। देखिए भारत पर यह नहीं है कि पारसी आए तो सिर्फ पारसी ही रहे होंगे, नहीं। भारत में जब पारसी आए उसी के कुछ दिन बाद कौन आ गया? यूनानी भी आ गए भाई आक्रमण करने के लिए। उन्होंने देखा कि पारसी लोग इधर जा रहे हैं आक्रमण करने, हम भी चलते इधर, लग रहा है कमजोर हैं क्या ये लोग, ये भी आ गए आक्रमण करने के लिए। तो आक्रमण करने से पहले पहले ये डिसाइड करना है कि दोनों में से कौन जाएगा, भारत में कौन राज करेगा। तो ये पारसियों और यूनानियों के बीच युद्ध हो गया। कौन सा युद्ध हुआ? आरबेला का युद्ध। देखिए इसमें युद्ध में कौन था? दारा तृतीय था। ठीक है, आरबेला का युद्ध दारा तृतीय किसके किसके बीच हुआ था? पारसियों एवं यूनानियों के बीच हुआ था, 331 ईसा पूर्व। याद रखेंगे इस चीज को, महत्वपूर्ण चीज है। इसमें ईरानी शासक दारा तृतीय सिकंदर से हार गया। देखिए भाई सिकंदर जीत गए यहाँ पे। कौन जीता? सिकंदर। यूनानी आक्रमणकारी सिकंदर जीत गया। किसके किसके बीच युद्ध हुआ? दारा तृतीय और सिकंदर, पारसियों और यूनानियों के बीच हुआ था। अब हार गए तो यहां से आधिपत्य की समाप्ति हो गई। किसके? कौन हारा? जो हारा उसके आधिपत्य की उसकी समाप्ति हो जाएगी, तो वह पारसिक या दारा तृतीय हारे थे। तो यहां से अंतिम शासक थे, तो यहां से ये पूरे अपने वंश को ही खत्म हो गया इनका। आरबेला के युद्ध को एरियन ने गोगा मेला का युद्ध कहा है। गोगा मेला का युद्ध, कभी ऐसे क्वेश्चन पूछ सकता है आपसे कि गोगा मेला का युद्ध किसे कहते, कौन कहा है? तो एरियन ने कहा है। किसको? जो यूनानियों और पारसियों के बीच युद्ध हुआ था उसे क्या कहा है? आरबेला का, गोगा मेला का युद्ध कहा है। आगे बढ़ते हैं, क्लियर है सबको?
पारसिक प्रभाव, देखिए जब आक्रमण होगा किसी भी देश द्वारा अन्य देश पे आक्रमण जब किया जाएगा तो उस आक्रमण का कुछ ना कुछ तो प्रभाव पड़ेगा ही। क्लियर है? तो पारसिक पारसिक आक्रमण का क्या प्रभाव पड़ा था भारत के ऊपर, उसको हम लोग चर्चा करेंगे। ईरानी भारत में आर्मेइक लिपि लेकर आए, अच्छी चीज है भाई, एक लिपि लेकर आए। कौन सी लिपि लेकर आए? आर्मेइक लिपि, याद रखेंगे, आर्मेइक लिपि लेकर आए। इसी लिपि से आगे चलकर खरोष्ठी लिपि, आर्मेइक से कौन सी लिपि का जन्म हुआ? खरोष्ठी लिपि का जन्म हुआ। अच्छी चीज है, एक तो एक पॉइंट हो गया। अशोक के मानसेहरा एवं शाहबाजगढ़ी, अशोक का अभिलेख मौर्य काल जब हम लोग पढ़ेंगे तो उसमें जो इंपॉर्टेंट सम्राट हैं कौन है? अशोक है। उसके अंतर्गत क्या पढ़ेंगे? अभिलेखों को पढ़ेंगे। मानसेहरा एवं शाहबाजगढ़ी अभिलेख ये किसमें है? खरोष्ठी लिपि में है। खरोष्ठी किस लिपि से उत्पन्न हुई है भाई? तो ये है आर्मेइक लिपि। कौन लेके आया? तो ईरानी प्रभाव से ये भारत में आई। याद रखेंगे ये मानसेहरा एवं शाहबाजगढ़ी अभिलेख को। चंद्रगुप्त मौर्य के जन्मदिन पर देखिए, चंद्रगुप्त मौर्य जो थे, मौर्य सम्राट थे, सबको पता है। तो जो ये अपने जन्मदिन पे केश प्रक्षालन मतलब बाल धोने का, बाल धोने की प्रथा कहां से ग्रहण की भाई? तो वो ग्रहण की ईरान से, ईरान से ग्रहण की थी। हखामनी शासन की क्षत्रपी प्रणाली भारत में आई। क्षत्रपी प्रणाली मतलब प्रांत प्रणाली। हमने बताया ना कि जो बीसवां प्रांत था वो कौन था? वो भारत था। उससे कितना राजस्व प्राप्त होता था? कुल राजस्व हिस्से का एक बटा तीन हिस्सा जाता था भारत से, 360 टैलेंट स्वर्ण राजस्व के रूप में। प्रांतों को क्षत्रपी एवं इन पर राज करने वालों को क्षत्रप कहा जाता था। हम लोगों ने जब आगे पढ़ेंगे हम लोग क्षत्रप, तो शक क्षत्रप, शक क्षत्रप रुद्रदामन, रुद्रदामन क्षत्रप का यहां अर्थ किससे है? जो है प्रांतपति से है। क्षत्रपी और क्षत्रप याद रखेंगे, क्षत्रपी जो है प्रांत और क्षत्रप प्रांत पर राज्य करने वाला। अगला आक्रमण है यूनानी आक्रमण भाई, सिकंदर है इसमें इंपॉर्टेंट। उपाधि क्या थी? 328 ईसा पूर्व में उसने पारसिया ईरान का महान सम्राट, पारसिया या ईरान का महाराज महान सम्राट पारसिया या ईरान का महान सम्राट की उपाधि धारण की कब? 328 ईसा पूर्व के अंतर्गत। जन्म मकदूनिया में हुआ था भाई। मकदूनिया यूरोप में पड़ता है, यूरोप में पड़ता है मकदूनिया। सिकंदर का जन्म हुआ था यहाँ पे। मृत्यु कब हुई भाई? 323 ईसा पूर्व, बेबीलोन, यूरोप में जन्म, एशिया में मृत्यु। एशिया में किस जगह पे? तो बेबीलोन, बेबीलोन एक जगह है, वहां पे इनकी मृत्यु जो हो जाती है। अंत्येष्टि संस्कार अलेक्जेंड्रिया, अफ्रीका। यूरोप में भैया पैदा हुए, एशिया में क्या हुआ? मृत्यु हुआ। अफ्रीका में क्या हुआ? अंतिम संस्कार। पिता कौन है? फिलिप द्वितीय। पिता का नाम फिलिप द्वितीय, याद रखेंगे। ये जो छोटी छोटी चीजें हैं ये सिकंदर संबंधित है और इंपॉर्टेंट है। बहुत बड़ा चैप्टर है नहीं है, लेकिन फिर भी जो इसमें इंपॉर्टेंट चीजें हैं वही परीक्षा में वहीं से क्वेश्चन आपसे पूछ लिया जाता है, क्योंकि छोटा चैप्टर समझ के पढ़ते नहीं है लोग। एरियन ने, एरियन के एनाबेसिस ऑफ अलेक्जेंडर, देखिए जो रचना है एरियन की रचना है एनाबेसिस ऑफ अलेक्जेंडर। सिकंदर के अभियानों का वर्णन मिलता है इसमें। क्या मिलता है? सिकंदर ने कैसे कैसे अभियान चलाए, कैसे कहां से युद्ध शुरू किया, किस नदी को पार करके आया, इस तमाम सारी चीजों जो इसकी जानकारी मिलती है वो मिलती है एनाबेसिस ऑफ अलेक्जेंडर, एरियन की जो है रचना है भाई। 326 ईसा पूर्व के बसंत में, बसंत पंचमी या बसंत ऋतु है एक है, बसंत ऋतु भारत भूमि पर आक्रमण किया। कितने में किया भाई? 326 ईसा पूर्व। 326 ईसा पूर्व के बसंत में भारत भूमि पर आक्रमण किया। कौन? सिकंदर। ये यूनानी आक्रमणकारी था, याद रखते हुए चलेंगे। सिकंदर भारत में लगभग 19 माह रहा था। देखिए बस 19 माह ही रह पाए थे सिकंदर जी, लेकिन भारत में ब्यास नदी पार से आगे न बढ़ पाया या पार न कर पाया। 19 माह रहे लेकिन उधर ही झेलम वगैरह नदी के पास ही रह गए, जब ब्यास नदी को पार करके आगे नहीं बढ़ पाए, ऐसा हमें वर्णन मिलता है। सिकंदर के प्रमुख सैन्य अधिकारी, देखिए जब वो आए होंगे कहां से, यूनान से जब भारत के लिए बड़े होंगे तो अपना ग्रुप बना के चले होंगे, उसमें अधिकारी, सैन्य अधिकारी, प्रशासनिक अधिकारी और उनके मंत्री सब लोग रहे होंगे। तो उनके बारे में जो मुख्य बातें हैं उसकी हम लोग चर्चा करेंगे कि प्रमुख सैन्य अधिकारी कौन थे सिकंदर के। निर्याकस, सिकंदर का सहपाठी, सिकंदर के साथ पढ़ा था कौन? निर्याकस एवं जल सेनाध्यक्ष। जल सेनाध्यक्ष निर्याकस। निर्याकस को जल सेनाध्यक्ष याद रखना है आपको, बताएं कैसे याद रखना है स्टोरी। एक नीर मतलब होता है जल, तो निर्याकस ऐसे हो गया, तो नीर इसे लिख लीजिए, नीर, नीर मतलब जल होता है, जल सेनाध्यक्ष। निर्याकस क्या हो गया? जल सेनाध्यक्ष हो गया। नीर से याद रखेंगे निर्याकस जल सेनाध्यक्ष एवं सहपाठी। टालमी कौन है भाई? लागूस का पुत्र टालमी बाद में मिस्र का शासक बनता है। ये जो लागूस हैं, इनके जो पुत्र वो है टालमी। ये किसके शासक बनते हैं बाद में? मिस्र देश के शासक बनते हैं टालमी। कैकई नरेश पोरस सिकंदर का सबसे शक्तिशाली शत्रु था। देखिए एक कोटेशन याद आ गया है सिकंदर और पोरस के बीच। जब युद्ध लड़ा गया था तो युद्ध में पोरस को भाई तो पोरस से बहुत लड़ाई लड़ा था और अंत में बंदी तो बना ही लेता है, लेकिन फिर बंदी बनाने के बाद जब पूछता है सिकंदर कि आपके साथ कैसा क्या किया जाए, तो वो कहता है कि एक राजा का जैसे दूसरे राजा के साथ व्यवहार किया जाना चाहिए वही मेरे साथ किया जाए। ऐसी बातें कौन कहता है? पोरस कहता है सिकंदर से। एक राजा के प्रति दूसरे राजा का जो व्यवहार है वही मेरे साथ किया जाए। उसने सिकंदर के साथ हाइडे स्पीस, हाइडे स्पेस या झेलम वितस्ता, झेलम क्या कहते हैं? झेलम वितस्ता, या इस युद्ध को क्या कहते हैं? हाइडे स्पेस का युद्ध। ये किसके किसके बीच लड़ा गया था भाई? तो ये लड़ा गया था पोरस एवं सिकंदर के बीच। सबसे शक्तिशाली शत्रु कोई था, शत्रु कोई था भाई, तो वो था पोरस। किसका? सिकंदर का। ये कैकय नरेश थे पोरस, भारतीय सम्राट। अब देखिए हम लोगों ने पढ़ा क्या? पारसिक आक्रमण पढ़ा, ईरानी आक्रमण पढ़ा, अखामनी वंश का पढ़ा, उसका प्रभाव पढ़ा, फिर पढ़ा सिकंदर। अब पढ़ रहे हैं आक्रमण का प्रभाव। सिकंदर के आक्रमण का भाई क्या प्रभाव पड़ा था, इस चीज को हम यहाँ पे डिस्कस करेंगे। सिकंदर ने झेलम नदी तट पर, सिकंदर ने झेलम नदी तट पर सिकंदरिया एवं कुंभा नदी, जो दो नदियां हैं, कहां हैं? झेलम नदी के तट पर सिकंदरिया एवं कुंभा नदी के बीच में निकया, निकया एवं बुकाफिला, बुकेफाल नगर बसाया। किसके किसके बीच नगर बसाया? तो भाई सिकंदरिया एवं कुंभा नदी के बीच।
निकया, निकया का अर्थ होता है विजय, विजयनगर एवं बुकाफेला, बुकेफाल नगर बसाया। अपने घोड़े के नाम पर भाई यहाँ नगर बसाया था इसने। कौन है? सिकंदर ने। इस चीज को याद रखेंगे। भारत में यूनानी मुद्राओं के अनुकरण पर उलूक शैली के सिक्के, जो यूनानी कल्चर था, क्या था, तो उसके आधार पर भारत में यूनानी मुद्राओं के अनुकरण पर उलूक शैली, उलूक शैली, उलूक शैली के सिक्के जो हैं वो भारत में भी ढाले गए। यूनानी के जो अनुकरण किया गया तो कौन सी शैली थी? उलूक शैली, उसका अनुकरण करके भारत में सिक्के भी बनाए गए। तो देखिए सिक्के की शैली का भी एक दिखता है। कला एवं ज्योतिष के क्षेत्र पर देखिए यूनान जो है वो कला एवं ज्योतिष के क्षेत्र में अग्रणी था, तो उसका भी प्रभाव कहाँ मिलता है? भारतीय कला एवं ज्योतिष पर। जो यूनानी कला है, यूनानी कला, गांधार कला, ये कलाएं हैं ना, तो यूनानी कला जो है विदेशी कला है, ये आयातित है, तो उसका भी प्रभाव देखने को मिलता है। आगे जब हम पढ़ेंगे कला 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 के बारे में पढ़ेंगे जब, तो कला के बारे में जब पढ़ेंगे तो उसमें यूनानी कला का वर्णन मिलेगा। अंक कला एवं ज्योतिष याद रखेंगे इस चीज को। अशोक के स्तंभों पर मंडित पशु आकृतियों के अंकन एवं गांधार कला पर यूनानी कला का प्रभाव। अभी मैंने बताया, कला पढ़ेंगे तो बताएंगे, कला आ गया। देखिए जो कला है, अशोक के स्तंभ, सम्राट अशोक जो थे, सम्राट अशोक ने बहुत सारे शिलालेख और स्तंभ बनवाए थे, सभी को पता है। तो आकृतियों के अंकन, जो उस पर आकृतियों के अंकन हुए हैं, एवं गांधार कला पर यूनानी कला का प्रभाव दृष्टिगोचर होता है। जो गांधार कला थी उस पर क्या थी? यूनानी कला का प्रभाव दिखता है। ये चीजें याद रखेंगे। गांधार कला तो भारत में थी, भारतीय कला थी, लेकिन गांधार कला के ऊपर यूनानी कला का कैसे प्रभाव दिखा, उसमें मॉडिफिकेशन कैसे हुआ, इन चीजों का प्रभाव पड़ता है आक्रमण से। सिकंदर के अभियान के दौरान भारतीय नदियों को क्या था? ग्रीक नामों से पुकारा गया या यूनानी नामों से पुकारा गया, ग्रीक अथवा यूनान पुकारा गया। देखिए वो नदियां हैं और उनके यूनानी नाम दिए गए हैं। जो भारतीय नदियां हैं उनके यूनानी नाम क्या थे? हाइडेस्पीज, झेलम। अभी हमने बताया कि जो हाइडेस्पीज का युद्ध हुआ था वो पोरस एवं सिकंदर के बीच हुआ था, कैकय नरेश पोरस एवं सिकंदर के बीच। हाइसिस ब्यास नदी, हाइसिस जो है ब्यास नदी, अकेसिनीज चिनाब नदी।
रावी नदी क्या कहा गया? हाइड्रोट्स, हाइड्रोस्ट रावी नदी को कहा गया। हेजीड्रस सतलुज, ये जो नदियां हैं इनके जो ग्रीक नाम है, भारतीय नाम तो आपको पता है सतलज, ब्यास, झेलम, रावी, चिनाब, ये जो नदियां हैं इनको ग्रीक नामों में ऐसा वर्णन मिलता है, एकेसिनीज, हाइडेसिस, हाइडेस्पीज, ये जो नदियों का नाम मिलता है हमें ग्रीकों के अनुसार। चिनाब एवं या चंद्रभागा, चिनाब नदी या चंद्रभागा को सैडरोफेग, सैडरोफेगज या सिकंदर को खा जाने वाली नदी कहा गया। सिकंदर को खा जाने वाली नदी कौन है भाई? चार ऑप्शन दे देगा, पूछ लेगा, तो क्या बताएंगे? चिनाब या चंद्रभागा नदी सिकंदर को खा जाने वाली नदी इसको कहा गया है। इन चीजों को आप याद रखेंगे, नोट करते हुए चलिएगा आप लोग। देखिए ये जो हम लोगों ने विदेशी आक्रमण के पढ़ा, इसमें मुख्य रूप से क्या पढ़ा? ईरानी और यूनानी, दो आक्रमणकारियों के बारे में हम लोगों ने मुख्य रूप से पढ़ा, उनका प्रभाव, वो कैसे लड़े, कैसे आए, इन चीजों को हम लोगों ने पढ़ लिया। क्लियर है? तो ये जो चीजों को हमने पढ़ा, तो इससे संबंधित जो क्वेश्चंस होने वाले हैं उसको हम सॉल्व करेंगे अगले वीडियो में। तब तक के लिए ऑल द बेस्ट, अपने पढ़ाई को जारी रखिए।